दोस्तों अगर आप केंद्रिय विद्याले संगठन में वैकेंसी का बेट कर रहे हैं तो आपके लिएक बड़ी खबर है इसक्रिन पर आप एक आर्टिकल देख पारेंगे संयुक्त आयुक्त एकडमिक ने देश के सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि केंद्रिय विद्यालों में समीदा पर होंगी विशेश सिक्षकों की भरती पूरे देश बर में 1225 केंद्रिय विद्याले हैं और इसमें विशेश सिक्षकों की भरती होनी है पाँचवी तक 10 दिव्यांग बच्चों पर एक सिक्षा का प्रावधान है और कक्षा 6 से 8 तक 15 दिव्यांग बच्चों पर एक सिक्षा का प्रावधान है यह विशेश सिक्षा क्या होते हैं तो जैसा कि आपने देखा होगा जब सीटेट या फिर यूपिटेट के लिए उन्हें ही special educator के तौर पे जाना जाता है तो अगर आपने special BA या फिर special DA कोर्स किया है तो आप इस भरती प्रक्रिया में समलित हो सकते हैं संविधा पर ये भरती होगी चुकि मामला अभी माननी कोर्ट में विचारा दिन है माननी कोर्ट से जब तक अंतरिम रूप से फैसला नहीं आ जाता तब तक ये संविधा पर रखे जाएंगे विशेस आवसकता वाले बच्चों को मुख धारा से जोडने के मकसद से केंद्रिय विद्याले संगठन ने महतोपूर्ण पहल की है केंद्रिय विद्याले में संविधा पर विशेस सिक्षक रखने के आदेश हुए हैं संगठन के संयुक्त आयुक्त ने सभी छेत्रिय कार्याले के उपायुक्तों को पत्र लिख करके विशेस सिक्षकों के नियमित पद स्रिजित होने तक प्रतेक विद्याले में अनिवारी रूप से सम्विदा पर विशे सिख्छक रखे जाने के आदेश दिये हैं यह वो ओफिशियल लेटर है दिनांग 21 नवंबर 2022 का जोकी आप अपने स्क्रिन पर देख पारोंगे केवियस में वैकेंसी के संदर में यहाँ पर वहीं सब्सक्रिक बात लिखी गई है कि मामला विमाने ने कोट में विचारा दीन है और जब तक कुछ अंतिम रूप से फैसला नहीं आ जाता या फिर जो पद है वो स्रिजित नहीं कर लिए आते तब तक यह कॉंट्राक्ट बैसिस पर टीचर्स हायर किये जाएंगे जो की स्पेशल एजूकेशन से सम्मानित हैं तो अगर आपने बियर्ड या फिर डियर्ड इस्पेशल एजूकेशन में किया है तो आपके लिए सुनहरा मौका है के वी एस में कॉंट्राक्ट बैसिस पर इस जोब को पाने के संदर में इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आपका दिन शुब हो